Hello friends, aaj main apko honey bee ke bare me 8 interesting fact batane wala hoon. Fact number 1, आप में से 99% लोग ये नहीं जानते कि मधुमक्खी की दो नहीं बल्कि 5 आंखें होती है, जो दो बड़ी आंखें सिर के किनारों पर और तीन छोटी आंखें सिर के बीच में होती है, जिसे ओसेली कहा जाता है। जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, मधुमक्खी की ये तीनों आंखें लाइट का पता लगाते हैं, मतलब ये तीनों आंखें सेंसर की तरह काम करता है। मधुमक्खी इन तीनों आंखों से सेंस कर लेती है कि कोई शिकारी ऊपर या पीछे से हमला तो नहीं कर रहा, और वो पता कर सकती है कि उसे जाना कहाँ है। लेकिन ये तीनों आंखें इस नॉर्मल आंख की तरह देख नहीं सकता है। और मधुमक्खी की ये दोनों आंखें बहुत से छोटे-छोटे लेंसेज से बना होता है, जो मधुमक्खी को सामने देखने में मदद करती है, और ये आंखें पैटर्न्स देख सकती है, जिसकी मदद से प्लांट्स की टाइप और दूसरे मधुमक्खी को पहचानने में मदद करता है। fact नंबर 2, मधुमक्खी के इन दोनों बड़े आंखों में अजीब तरह से छोटे-छोटे बाल उगते हैं, जिसकी मदद से मधुमक्खी हवा की डायरेक्शन पता करती है और ये हवा की कंडीशन में नेविगेट कर सकती है। fact नंबर 3, मधुमक्खियां एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए डांस मूव्स का प्रयोग करती है। ये एक अलग टाइप का लैंग्वेज है जिसे डांसिंग लैंग्वेज कहा जाता है, जिसमें मधुमक्खियां एक दूसरे से बात करने के लिए डांस करती है। fact नंबर 4, जो शहद आप इतने शौक से खाते हैं उस ek chammach shahad को बनाने में एक मधुमक्खी को हजारों फूलों का रस जमा करना पड़ता है। मधुमक्खियों को 1 केजी शहद का छत्ता बनाने में 1,10,000 माइल से भी ज्यादा दूर तक उड़ना पड़ता है। मधुमक्खियां एक साल में तकरीबन 50 केजी शहद बना सकती है। 12 मधुमक्खियां मिलकर अपने पूरे जीवन में सिर्फ एक चम्मच ही शहद बना पाती है। fact नंबर 5, मधुमक्खियां एकमात्र ऐसा इंसेक्ट है जिसके द्वारा बनाया गया खाना इंसान खा सकता है, जो कि शहद है। और शहद एक ऐसा खाने वाला पदार्थ है जो कभी खराब नहीं होता, चाहे आप एक महीना रख ले या एक साल या 100 साल, यह हमेशा फ्रेश रहता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि शहद में मॉइस्चर की मात्रा ना के बराबर होता है, जिसकी वजह से बैक्टीरिया आ नहीं पाता। अगर आ जाए तो मॉइस्चर ना होने के कारण जिंदा नहीं रह पाता है। यही वजह है कि शहद कभी खराब नहीं होता। अगर शहद कभी खराब हो जाए तो इसका मतलब है कि वो ओरिजिनल शहद नहीं बल्कि उसमें मिलावट की गई है। fact नंबर 6, आपने कभी गौर किया होगा कि जब मधुमक्खियां उड़ती है तो कुछ इस तरह का आवाज़ सुनाई देता है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि ये आवाज़ क्यों सुनाई देता है? क्योंकि मधुमक्खी उड़ते हुए अपने पंखों को एक मिनट में 11,400 बार मारती है। और शायद आप ये नहीं जानते कि सिर्फ मादा मधुमक्खियां ही शहद बनाती है और डंक मार सकती है। नर मधुमक्खियां शहद नहीं बना सकता है और डंक नहीं मार सकता, क्योंकि नर मधुमक्खियों के पास डंक नहीं होता है।
fact नंबर सेवन, मधुमक्खियों के कान नहीं होता, लेकिन वह अपने अंटीना के मदद से सुन सकते हैं। मधुमक्खियों के सिर पर लगे अंटीना सेंसरी पावर हाउस बनाता है, जो मधुमक्खी को टच, स्मेल, टेस्ट और यहाँ तक कि हियरिंग फंक्शन प्रोवाइड करता है। और मजे की बात यह है कि नर मधुमक्खियों में एक अंटीना तेरह पार्ट्स में होता है, जबकि मादा मधुमक्खियों में बारह पार्ट्स में। दोनों ही केसेस में अंटीना का साथ एक कोहनी जैसा जॉइंट होता है। fact नंबर एट, मधुमक्खी के छत्ते में एक रानी मधुमक्खी भी होती है। रानी मधुमक्खी पैदा नहीं होती है, बल्कि एक नॉर्मल मधुमक्खी को ही रानी बनाया जाता है। सबसे पहले एक यंग मधुमक्खी को ढूंढा जाता है, फिर उसको मधुमक्खियां द्वारा एक विशेष फूड खिलाया जाता है, जिसे रॉयल जेली कहा जाता है। इसमें नॉर्मल फूड के मुकाबले ज़्यादा पोषक तत्व होता है, जो एक नॉर्मल मधुमक्खी को रानी मधुमक्खी बनाता है। एक रानी मधुमक्खी एक दिन में 2000 अंडे देती है और रानी मधुमक्खी की उम्र तीन से पाँच साल तक होता है, जबकि एक नॉर्मल मधुमक्खी की उम्र 45 से 50 दिन ही होती है। आपको मधुमक्खी से जुड़े ये fact जानकर कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सेहत का मजा लीजिए।